हलो दोस्तों जियो गुर्जी क्लासेज में आपका स्वागत है मैं रोई श्यर्मा सब्जेक्ट अपना जॉग्रोफी देखिए लेसा नमबर अपना दो चल रहा है मानव बस्ती मानव बस्ती में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था ग्रामीन बस्ती के बारे में जो की मान बस्ती के प्रकार है सामने दिया हुआ है ग्रामीन बस्ती और नगरिय बस्ती मानव बस्ती के प्रकारों को दो भागों में बाटा है पिछले वीडियो में आपको बहुत बढ़िया तरीके समझा दिया था परीबाशा के तौर पर जिसमें हमने ग्रामीन बस्ती के प्रकार तो नगरी बस्तिया किसे कहते है नगरी बस्तिया होती है जो दुत्य और तिर्थिय क्रिया पर अधारित होती है अब पुछो के दुत्य तिर्थिय क्रिया कौन से होती है दुत्य क्रिया होती है जो वी निर्मान्च सम्मंदित होती है जिसमें कलकार खाने होते है जहां पर का माल आता है कारखानों में और मसीनों के द्वारा उसके आकार में परिवर्तन होता है उसको मुल्यवान बना दिया जाता है और बजार में बेचने के लिए भेज दिया जाता है ये तो दुतियक्रिया होती है जो कहां पर होती है नगरों के अंदर दूसरा होता है तिरतियक्रि इवेन है, संचार है, व्यापार है या फिर हम कहें सेवाएं वो सब कहां पर होती है नगरों मतलब ये कि दुत्ती और तिर्तिय क्रिया जहां पर होती है वो कहलाती है नगरिय बस्तिय हैं अब बात चल रही है नगरिय बस्तियों के प्रकारों के बारे में तो मैं बता दू आ आधार पर भारतिय नगरों को तीन भागों में बाटा अब वो तीन भागों से सबसे पहले आता है प्राचीन नगर दूसरा आता है मद्यकालीन नगर तीसे नबर पर आता है आधुनिक नगर ठीक है अब इनकी एक एक की परीबाशा और कैसे इनका निर्मान होता है यह कहाँ पर मौजूद है वो देखेंगे सबसे पहले देखते हैं प्राचीन नगर देखेंगे प्राचीन नगर वो नगर होते हैं इनकी उम्र होती है मतलब यह कहें कि भारत के अंदर 2000 से अधिक वर्षोव वाले एतियासिक प्रष्ट भूमी लिए अगर कोई नगर है तो सब किसमें आते हैं प्राचीन नगर के अंतरगत आते हैं मतलब ऐसे नगर जो कम से कम 2000 साल पुराने हो ठीक है अब इनका विकास कैसे हुआ बाद विकास की चल रही है इनका विकास हुआ है धार्मी को सांसकतिक केंद्रों के रूप में इनका विकास हुआ है छोटा सो धायन देता हूँ वारानासी इनमें सबसे महत्य पूर्ण है प्रमुक छेतर की बात बत वे नगर जो 2000 वर्षों से अधिक एतिहासिक प्रश्ट भूमी लिये हुए हो प्राचीन नगर कहलाते हैं बिल्कुल सिम्पल सी परिबाश्या मैंने आपके सामने मेंचन कर दी कि वो नगर जो 2000 साल पुराने हो ठीक है चलिए इन नगरों का विकास कि जाधार पे हुआ धार्मिक वे सांसकर्तिक रूप में या केंद्रों के रूप में ऐसे लिखेंगे सांसकर्तिक केंद्रों के रूप में हुआ ठीक है उधायन के तो अपने डाल देता हूँ वारणासी इन में सबसे महत्यपूर नगर है संद्मियाई बाद प्रमुक छेतर डाल देते हैं अपन अब प्रमुक छेतर ऐसे कौन से नगर है जो 2000 साल पुराने है जैसे कि मैंने बताया आपको पाटली पुत्र ठीक है कहाँ पर मौझूद है पाटली पुत्र आपके पटना में मौझूद है पटना ठीक है मदुरई ठीक है और एक और बताया मैंने आपको प्रियाग राज जो की इलहाबाद में मौझूद है ठीक है प्रियाग इलहाबाद क्लियर संद्मियागी बात सीधी सिंपल सी परिबाशा 2000 साल पुराने एतियासी प्रष्ट भूमी वाले जो प्रदेश है नगर है वो सब प्राची नगर में आते हैं धार्मी को सांसकर्ति केंद्रों के रूप में इनका विकास हुआ है वारानासी इनमें सबसे महत्यपूर नगर है जो सबसे पुराने नगरों में है और प्रमुग छेत्र आपके यह है जो प्राची नगर की स्रेणी में आता है ठीक है सेकंड पॉइंट डालेंगे यह complete है दूसा पॉइंट डालें मध्य काली नगर कौन से होते हैं उसके बारे में बात करेंगे और इनका विकास कैसे हुआ है और कौन-कौन से 6 तरिस में शामिल है सेकंड पॉइंट डाल लेंगे मद्यकाली नगर देखें सेकंड पॉइंट डाल दिया है मद्यकाली नगर थोड़ा सिंपल तरीके से मैं समझा हूँ तो मद्दिकाल में जिन नगरों का विकास हुआ मतलब जैसे राजा महराजाओं का टाइम था किले नगर जिसे हम बोलते हैं महल जो होते हैं जैसे कि दिल्ली, हैदरबाद, जैपू, लखनव, आगराव, नागपूर में ऐसे नगर आपको देखने को मिल जाएंगे भारत में, वर्तमान में लगबग 100 नगरों का इतियास जो है वो मद्दिकाल से जुड़ा हुआ है इनका विकास कैसे हुआ, रजवाडों और राज्यों के मुख्याले के रोप में इन नगरों का विकास हुआ था, ये किला नगर है किले जिसे महल होते हैं, बड़े-बड़े इनका निर्मान प्राची नगरों के खंडरों पे हुआ है जो प्राची नगर थे, प्राची नगरों की बात की मैंना भी उन नगर के जो खंडर थे उन पर इन नगरों का विकास हुआ है ठीक है प्रमुक छेतर मैंना भी बताए दिया दिल्ली हैदरबाद जैपुर लखनव आगरा और नाकपुर में आपको ये मद्दिकाली नगर आपको मिल जाएंगे ठीक है लिखेंगे क्या देखिए भारत में वर्तमान में लगबग सो नगरों का इतिहास मद्दिकाल से क्या है जुड़ा है पहली बात तो ये दूसरा इन नगरों का विकास रजवाडों वैर राज्यों के मुख्यालेयों के रूप में हुआ ठीक है ये किला नगर है जो प्राची नगरों के खंडरों पर इन नगरों का क्या हुआ है विकास हुआ है मतलब प्राची नगर जो थे तो पहले मुगल आए ये पहले जो राजा महराजा आए तो उन प्राची नगरों के उपर अधिकार कर लिया उनको खंडर बनाया उन खंडरों पर इन नगरों का क्या कर दिया विकास कर दिया आप देखिए प्रमुक छेत्रों की बात कर लेते हैं प्रमुक छेत्रों में जैसे कि आपकी दिल्ली है हैद्राबाद है लखनव है आगरा है समझे में आई बात यह सारे के सारे यहाँ पर देखना अधिक से अधिक आपको के लिए महल मिलेंगे आपको ठीक है इसके अलाबा जैपूर है ठीक है दिल्ली, हैदराबाद, लखनव, आगरा, जैपूर यह सारे के सारे आपके एको डाल दीजिए नापूर ठीक है, यह सब के सब मद्धिकालीन नगर है अगी बासन में, जिनका विकास हुआ रजवाड़ों और रज्यों के मुख्याले के रूप में, क्लियर यह आपका दूसरा बिंदू भी कंप्लीट है अब हम बात करते आधुनिक नगर की तो आधुनिक नगर का तीसरा बिंदू आप डाल लीजिए देखें तीसरा बिंदू डाल दिया मैंने आधुनिक नगर तो मैं आपको बता दू आधुनिक नगरों का जो विकास हुआ है किन के जरीए हुआ है, अंग्रेजों और अनेक जो यूरोपियन हमारे भारत में आए उन्होंने अनेक नगरों का विकास किया जब उन्होंने पहली बार हमारे आये किदर से समुद्र टटवर्तिय चेत्रों से जब पहली बार वो समुद्र टटवर्तिय चेत्रों से अंदर प्रवेश करते हैं तो स्वर प्रतम उनके सामने जो छेत्र थे वो सूरत था, दमन था, गोवा था, पॉंडी चेरी था, उनका उन्होंने विकास किया, बाद में इन छेत्रों को व्यापारिक पत्नों के रूप में विक्सित कर दिया, फिर बाद में वो क्या करते हैं अंग्रेज लोग, पत्र youidanic नगर देखने को मिल जाएंगे, मेंचन कैसे करना है, देखिए, अंग्रेजों वे अन्य, यूरोपी ओने, इन नगरों का, विकास किया, सलम्याई बाद, इन नगरों का विकास किसे ने किया, अंग्रेजों ने और यूरोप्यों नोट, ठीक है, अब वो प्रवे इस कहां से करते हैं टर्टिय इस्थानों पर पहली बार जब वे पैर रखते हैं तो दमन है गोवा है ठीक है सूरत है पांडिचेरी है को नगरों के रूप में क्या किया विक्सित किया ठीक है बाद में इन नगरों को बड़े व्यापारिक पतनों के रूप में क्या कर दिया बदल दिया ठीक है तो मतलब सबसे पहले उन्हों ने सूरत पॉंडिचेरी दमन और गोवा जैसे छेत्रों को चुना और उनका नगर के रूप में बदलाओ किया फिर बाद में उनकी नजर पढ़ती है मुंबई, कॉलकत्ता और चेनाई पर ठीक है अंग्रेजोने बाद में आपके मुंबई है मुंबई को बोलते हैं क्या बंबई ठीक है कॉलकत्ता को बोलते हैं कलकत्ता सरी में आई बात और एक छेत्रों और आपका चेन नई जिसे हम बोलते हैं पुराने जमाने में मदरास चेन नई मदरास पर अपनी क्या बनाई पकड बनाई और बड़े नगरों में विकास किया ठीक है इस तरीके से इन नगरों का विकास हुआ था अंग्रेजों और यूरोपियनों के माध्यम से प्रमुक छेत्रों के अंदर इन तीनों बिन्दों का नाम डाल दीजिए जैसे कि आपका पहला तो मुंबई हो गया फिर चेन नहीं हो गया और फिर आपका कॉल काता हो गया ठीक है तो इस तरीके से अपने ये तीन बिन्दों कम्पलीट होते हैं प्राचीन, मध्य और आधोने की नगर एक बाद फिर से रिपीट कर रहा हूं दुबारा सुन लीजिए प्राचीन नगर वो नगर जो 2000 साल पुराने हो धार्मी को सांसकर्ति केंद्रों के रूप में विक्सित होते हैं प्रियाग, पाटली, पुत्र, मद्रोई, प्रमुक्छेतर हैं मध्यकाली नगर ऐसे भारत में 100 नगर है जो जिनका इतियास मध्यकाल से जुड़ा हुआ है इन नगरों का विकास हुआ था रजवाणों और राज्यों के मुख्यालेओं के रूप में ये किला नगर है और इनका निर्मान हुआ है प्राची नगरों के खंडरों पर ठीक है प्रमुक्छेतर, दिल्ली, हैदराबाद, जैपूर, लखनव, आगरा और नागपूर आधोनिक नगर है ये अंग्रेजों ने और यूरोपियनों ने भारत में आए और नगरों का विकास किया सबसे पहले जब वो टटवर्ती चेतरों से समुदिर चेतरों से अंदर प्रवेश करते हैं तो सामने सूरत, दमन, गोवा, पॉन्डी, चेरी सामने दिखते हैं उन नगरों का विकास करते हैं फिर बाद में वो व्यापारिक पत्नों के रूप में उनका विकास करते हैं फिर अंग्रेज लोगों ने नजर बनाई किस पर मुंबई पर, कॉलकत्ता पर और चेननाई पर और इनको भी इन नगरों में बड़े-बड़े नगरों के अंदर इसको विक्षित कर देते हैं फिर इनके प्रमुक छेत्र में बता दिये मुंबई चेननाई और कॉलकत्तता इस तरीके से अपना नगरी बस्तियों के प्रकार प्राचीन, मद्य और आदुनिक नगर कम्प्लीट होता है इस वीडियो में इतना ही ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बतायों में चैनल को सस्क्राइब जरूर से जरूर करें जिससे नए नए वीडियो आप तक पहुंचा सको धन्यवाद